अहंकार, ये शब्द को हम सब जानते हैं, लेकिन इसके अंदर बहुत कुछ छुपा हुआ है, उसको समझते हैं। अहंकार सिर्फ एक सोच है, सच नहीं। ये हमारे दिमाग में चलने वाले ख्यालों की एक श्रृंखला है, यहाँ हम खुद को केंद्र में रखते हैं। अहंकार हमारे भेदभाव करने की क्रिया, भेदभाव के व्यवहार के लिए जरूरी है और यह हमारे नेचर में इनहेरेंट होता है। यह एक सूक्ष्म रूप में मैनिफेस्ट होता है। यह हमारी इवोल्यूशन का एक फेज है, लेकिन यह हमारी इनर नेचर को रिप्रेजेंट नहीं करता है। हमारा अहंकार सत्व, शुद्धता, रजस, क्रोध, लोभ और तमस, आलस, अज्ञान, इन तीनों गुणों से प्रभावित होता है। चलिए सत्व गुण के बारे में बात करते हैं। सत्व गुण हमें खुद को बेहतर समझने में मदद करता है। ये हमारी तरक्की का अगला कदम है। राजसिक स्वभाव, यह सात्विक और तामसिक के बीच में टंग ऑफ वार जैसा है। यह बहुत सक्रिय, ऊर्जावान और अशांत होता है। जैसे एक महत्वाकांक्षी व्यक्ति हमेशा कुछ ना कुछ करने के लिए उत्सुक रहता है। ये स्वभाव हमें मोह और माया के जाल में फंसा देता है। राजसिक स्वभाव is like a never ending race. तामसिक प्रवृत्ति में पांच तन्मात्रा निकलते हैं: शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध। ये सूक्ष्म तत्व अहंकार के कमजोर, निष्क्रिय और पीड़ादायक पहलू को दर्शाते हैं। इन तन्मात्राओं का प्रभाव हमारे जीवन में दुख और पीड़ा लाता है। ये हमारे अहंकार को पोषित करते हैं और हमें दुख के सागर में डुबा देते हैं। हम क्रिमिनल और ड्रग एडिक्टर और बहुत ज्यादा गुस्सा करने वाले व्यक्ति को देख सकते हैं जो तामसिक प्रवृत्ति को दर्शाते हैं। मर्म योग में हमारा शरीर और मन को बेहतर समझने के लिए गुण यानी बेसिक क्वालिटीज ऑफ नेचर को ग्रुप में डिवाइड किया है, जिनमें पांच तन्मात्रा, पांच ज्ञानेंद्रिय, पांच कर्मेंद्रिय, पांच तत्व, पांच प्राण, पांच कोश और सेवन चक्र शामिल हैं, जिनके बारे में हम एक एक करके आने वाले वीडियो में बात करेंगे। अहंकार मन और इंद्रियों को बनाता है, जो हमारे कामकाजी अंग होते हैं। यह मन का बाहरी पहलू को दर्शाता है, जबकि बुद्धि आंतरिक पहलू को दर्शाता है। अहंकार से प्रकृति और हमारा संतुलन बिगड़ता है। जैसे अगर हम नदी में गंदगी डालते रहें तो पानी पीने लायक नहीं रहेगा। इस तरह अहंकार की वजह से इग्नोरेंस और अटैचमेंट होता है, जो मेंटल, इमोशनल और शारीरिक बीमारी का कारण होता है। योग और आयुर्वेद कहते हैं, सोच जैसी करनी वैसी, फल वैसा। मानो हमारा शरीर एक बगीचा है। अगर हम अच्छे बीज बोएंगे, अच्छे बीज मतलब अच्छे विचार और, और कर्म, तो हमें अच्छा फल मिलेगा। फल यहाँ पर स्वस्थ शरीर और मन को दर्शाता है। वहीं पर सात्विक प्रकृति हमें मेंटल, इमोशनल और फिजिकल डिसीज से तो बचाती है, साथ ही साथ संतुलन निर्णय लेने में मदद करती है। फिर मिलेंगे आपको मर्म योग के एक नए स्टेप के साथ। Stay happy, stay healthy.